अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Park View City Islamabad. आज के इस वीडियो में park view city Islamabad में सेक्टर सी के हवाले से बताऊंगा। प्रीवियसली मैंने सेक्टर ए और सेक्टर बी की एक डिटेल वीडियो बनाई थी, जिसमें मैंने दोनों सेक्टर को बड़ा डिटेल से एक्सप्लेन किया था कि वहाँ पे किस साइज़ के प्लॉट्स हैं, कितने डेवलप हो चुके हैं, कितने घर बन चुके हैं। इसके अलावा जो ए और बी ब्लॉक की अम्यूनिटीज़ थी खास, उस हवाले से भी जिक्र किया था। अब थर्ड अगर बात करें सी ब्लॉक की, मैं सीरीज़ में ट्राई करूँगा ए ब्लॉक से लेकर जे ब्लॉक तक जितने भी park view city में आज तक ब्लॉक लॉन्च किए गए हैं उन ब्लॉक्स की वीडियो बनाऊँ और उसके बाद फिर रैंडमली जिस ब्लॉक के हवाले से मेंबर्स ज़्यादा वीडियो देखना चाहते होंगे मैं रेगुलरली आफ्टर वन मंथ वो पोस्ट करता रहा करूँगा ताकि मेंबर्स को उस हवाले से डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर हम बात करें ए, बी और सी ब्लॉक की एलिवेशन की कंपैरिजन में, तो ए ब्लॉक जो है उसकी सबसे कम एलिवेशन है, यानी सबसे नीचे ब्लॉक है। सेकंड is B block है जिसकी सबसे कम एलिवेशन है, एंड थर्ड is फिर सी ब्लॉक आता है। बाकी जो एच ब्लॉक और जे ब्लॉक है बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे हैं, उनमें ऐसा कोई बड़ी एलिवेशन नहीं है। गेट नंबर वन के सामने बिल्कुल ए और बी ब्लॉक आते हैं, जो अभी आप विटनेस भी कर सकते हैं कि गेट से जैसे ही आप एंटर होते हैं सामने आपको ए ब्लॉक और बी ब्लॉक के प्रीमिसेस मिलती हैं। ए ब्लॉक बी ब्लॉक की खास बात यह है कि यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा आबादी नज़र आती है, सबसे ज़्यादा घर नज़र आते हैं, सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन हुई नज़र आती है। तो ये ए ब्लॉक और बी ब्लॉक की अच्छी बात है। इन तीनों ब्लॉक बल्कि चारों block A B C D के सेंटर में मस्जिद अब्दुलरहमान है, जो सोसाइटी की साइट पे इस वक्त वाहिद जामिया मॉस्क है। इसके अलावा कोई ऐसा मॉस्क नहीं बनी हुई। अब इस मॉस्क के अलावा बाकी सेक्टर्स में मॉस्क बनेगी तो एक सेपरेट डेवलपमेंट का केस होगा। फॉर the time being अगर लैंडस्केपिंग की बात करें, ग्रीनरी की बात करें, तो park view city अपनी मिसाल आप है। इस हवाले से आप park view city का किसी दूसरे सोसाइटी के साथ कंपैरिजन नहीं कर सकते, स्पेसिफिकली इन डाउनटाउन इस्लामाबाद, क्योंकि park view city Islamabad zero point से पंद्रह किलोमीटर के रेडियस में आता है। अब पंद्रह किलोमीटर का रेडियस देखें तो आपको यहाँ पे दो तीन प्रोजेक्ट मिलते हैं, G thirteen, D twelve, park view city Islamabad और बहरिया एनक्लेव। चार प्रोजेक्ट कर लें। चारों प्रोजेक्ट्स में अगर देखें तो वाहिद project park view city Islamabad है जहाँ पे आपको इंस्टॉलमेंट पे उतने ही अच्छे और उतने ही लग्जरी प्लॉट मिलते हैं, इवन दो बहरिया एनक्लेव से भी वन अप मिलता है। मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी तो उसमें एक मेंबर ने कमेंट किया था कि बहरिया एनक्लेव में भी park view city के कंपैरिजन में प्लॉट्स हैं। डेफिनेटली हैं। वहाँ बहरिया एनक्लेव में भी पाँच मरले का प्लॉट आपको सत्तर अस्सी लाख का मिल जाता है, लेकिन फ़र्क क्या पड़ता है कि बहरिया एनक्लेव में सब कुछ कैश पे है, सब कुछ उसमें वहाँ पे इंस्टॉलमेंट पे कुछ भी अवेलेबल नहीं है। और दूसरी बात कि बहरिया एनक्लेव की park view city Islamabad की निस्बतन कम एलिवेशन है, कम ऊंचाई है, यानी कि वो प्लॉट जो है वो नीचे की तरफ आता है। तो park view city Islamabad को इस लिहाज से एक अहमियत हासिल है कि park view city Islamabad में सबसे ज़्यादा अच्छी एलिवेशन वाली सोसाइटी है। अभी आपने स्क्रीन पर एट अ टाइम एक फ्रेम में आपको A B C D E F block नज़र आ रहे होंगे। आप पूरा यहाँ सीनिक पॉइंट ऑफ से देखें, ए फिर बाद बी, फिर third is C, fourth is D, fifth is E and six is F. इन सारे सेक्टर कंपैरिजन करें तो आपको एलिवेशन में बहुत ही बड़ा चेंज नज़र आता है। इवन तो एफ ब्लॉक से भी थोड़ी बेहतर एलिवेशन है ई ब्लॉक की, इसलिए वहाँ पे शायद ज़्यादा कनाल के प्लॉट्स रखे गए हैं। अब इन सारे ब्लॉक्स से कंपैरिजन में करें अगर आप इस्लामाबाद में, अगर आप किसी भी शहर से बिलोंग करते हैं, स्पेसिफिकली अगर आप कराची से, लाहौर से, फैसलाबाद से कहीं से बिलोंग करते हैं, तो आपके पास अगर इस्लामाबाद आपने मूव करना है specifically for living purpose, not for investment purpose या इस तरह की चीज़ों पे नहीं। अगर आप चार मरले का प्लॉट या पाँच मरले का प्लॉट यहाँ पर ख़रीदेंगे फॉर एग्जांपल कैश पे नब्बे लाख रुपए का, तो लाजमी नहीं है कि वो प्लॉट कल को डेढ़ करोड़ का हो जाए तो आपका बिक भी जाए, क्योंकि डेढ़ दो करोड़ का पाँच मरला किसी ने लेना, पाँच मरले का डेढ़ दो करोड़ का लोग घर लेते हैं, पाँच मरले का प्लॉट नहीं लेते हैं। हाँ, लेकिन आप खुद अगर सीरीन एनवायरनमेंट में आपको इस्लामाबाद आते हैं, इस्लामाबाद चूँकि एक पहाड़ी इलाका है, वहाँ पे आते हैं, घर बनाना चाहते हैं, तो definitely park view city Islamabad से आपके पास अच्छा ऑप्शन नहीं है इन टर्म्स ऑफ प्राइजेज़, क्योंकि जो बाकी तीन प्रोडक्ट्स मैंने कंपेयर किए हैं उन तीनों प्रोडक्ट्स में प्राइसेस इस प्रोजेक्ट से ज़्यादा हैं, तो डेफिनेटली आपके लिए प्रोजेक्ट वर्थ करता है उस लिहाज से। बाकी एक और बात है कि यहाँ पे जो डाउनटाउन कमर्शियल है, अब इससे बेहतर डाउनटाउन कमर्शियल इस्लामाबाद रावलपिंडी की टेरिटरी में आपको किसी भी जगह पे नहीं मिलेगा, क्योंकि park view city Islamabad के अंदर जो डाउनटाउन बन रहा है उसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि सेंटर में लेक है, फिर उसके बाद आगे रेस्टोरेंट्स के लिए प्लॉट्स हैं, उसके बाद 360 डिग्री में अगर आप देखें तो आपको हर तरफ बड़ी अच्छी एलिवेशन के साथ एक मरकज़ मिलता है जिसका नाम है डाउनटाउन कमर्शियल। डाउनटाउन कमर्शियल जो है ये पॉजिटिविटी कैसे ऐड करेगा कि फ्यूचर में ये एक टूरिस्ट पॉइंट होगा, यानी इस्लामाबाद कोई बंदा विजिट करता है लाहौर से तो पूछता है इस्लामाबाद में खूबसूरत जगह कौन सी देखने वाली, तो डेफिनेटली 80-90% लोग रिकमेंड करेंगे कि आप डाउनटाउन मरकज़ pvc में चले जाएँ, वहाँ पे अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं, अच्छे आपको ब्रांड्स मिलेंगी, अच्छे आपको आउटलेट्स मिलेंगी। हर लिहाज से pvc को ये एडवांटेज हासिल है कि pvc Islamabad में आप 360 डिग्री में देखें तो आपको हर तरफ पहाड़ नज़र आते हैं, ये किसी और सोसाइटी में आपको नज़र नहीं आता। तो ज़ाहिर सी बात है जब pvc डेवलप होगा, मुकम्मल पोजेशनेबल होगा, लेट सपोज आज से तीन चार साल बाद, अभी अगर pvc को देखें तो आज भी यहाँ पे आप पोजेशनेबल प्लॉट लेके उस पर घर बना सकते हैं, बट अगर पाँच साल बाद के विंडो में देखें तो पाँच साल बाद शायद ही कोई प्रोजेक्ट हो इस्लामाबाद पिंडी के डोमेन में, स्पेसिफिकली इस्लामाबाद के डोमेन में, जीरो पॉइंट के डोमेन में जो pvc का मुकाबला कर सकता हो, park view city Islamabad का मुकाबला कर सकता हो, क्योंकि यहाँ पे फूड कोर्ट ऑलरेडी ऑपरेशनल है, डाउनटाउन मरकज़ के अंदर शॉप्स ऑलरेडी ऑपरेशनल है, यहाँ पे ए और बी में जो घर हैं सैकड़ों की तादाद में ऑलरेडी आपको नज़र आ रहे हैं, टेरेसेस अपार्टमेंट सेक्टर बी के बिल्कुल बैक साइड पे बन रहे हैं, मुकम्मल पोजेशनेबल हो गए हैं, मुकम्मल रेडी हो गए हैं, यानी कि कुछ फ्लोर्स मुकम्मल रेडी हैं, कुछ फ्लोर पे फिनिशिंग का काम हो रहा है। इस तरह डिफरेंट एरियाज़ हैं, डिफरेंट एरिया आप डिमार्क कर सकते हैं कि जहाँ पे अभी pvc के अंदर आपको प्लॉट खरीदने का आपके पास अपॉर्चुनिटी है। इस्लामाबाद पिंडी में अगर जाते हैं तो एक दूसरी कॉमन एग्जांपल है, लेट से आप थोड़ा वेल ऑफ हैं, इस्लामाबाद पाकिस्तान के टॉप फाइव परसेंट में आते हैं, तो आप इस्लामाबाद में मूव करते हैं तो आपके पास कनाल का प्लॉट लेने का जो ऑप्शन है वो किन जगह पर आता है। कनाल का प्लॉट खरीदने का आपके पास जो ऑप्शन आता है वो आपके पास ऑप्शन आता है सी डी ए सेक्टर्स में, जो जीरो पॉइंट से सबसे करीबी हैं, जी सिक्स हो गया, एफ सिक्स हो गया, एफ सेवन हो गया, आपका ई सिक्स हो गया, वहाँ पे कनाल का जो घर है आपको तकरीबन पचास करोड़ पचपन करोड़ का घर मिलता है। यहाँ पे pvc के अंदर आपको तकरीबन चार चार करोड़ के डोमेन में आपको ईजिली ई ब्लॉक के अंदर, जहाँ से आपको पूरे इस्लामाबाद ऐसा लगेगा आप जैसे मोनाल पे बैठे हैं और नीचे इस्लामाबाद देख रहे हैं। सेम ई ब्लॉक की डोमेशन है, आपकी लोकेशन है कि आपको ई ब्लॉक से बैठ के पूरे इस्लामाबाद की विजिबिलिटी मिलती है। आप ई ब्लॉक में बैठ के आप डायरेक्टली विटनेस कर सकते हैं बहरिया एनक्लेव को, आप डायरेक्टली विटनेस कर सकते हैं सामने डाउनटाउन कमर्शियल को, आप डायरेक्टली विटनेस कर सकते हैं डिफरेंट एरियाज़ को जो pvc में इस एरिया से विजिबल है। अगर सेकंड पॉइंट की बात करें कि pvc के सी ब्लॉक की लोकेशन की, तो मैं गूगल अर्थ लोकेशन पहले आपको एग्जैक्ट लोकेशन दिखाता हूँ इसकी कि यहाँ पे किस साइज़ के प्लॉट्स हैं, और उसके बाद फिर आगे जाकर वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा कि pvc में आपका प्लॉट खरीदना आपके लिए कितना फ्यूचरिस्टिक हो सकता है। इस वक्त हम स्क्रीन पे park view city Islamabad का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो इस सेक्टर के हवाले से, सेक्टर सी के हवाले से, अगर मैं मास्टर प्लान को थोड़ा सा लाइट कर दूँ, जो एक्चुअल सेक्टर सी का सिर्फ मैप है वो दिखाऊँ, तो मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करता हूँ कि सेक्टर सी में किस तरह किस डायमेंशन के प्लॉट हैं। अब जो मेन रोड फेसिंग है, 80 फीट रोड वाइड रोड है, जिसका नाम है M two road, main road two. उसमें जो फ्रंट साइड पे प्लॉट हैं वो पैंतीस बाई तिरासी, thirty five into eighty three के प्लॉट हैं। मरलों में देखा जाए तो ट्वेल्व पॉइंट नाइन मरला, तकरीबन आपके थर्टीन मरला का प्लॉट बनता है। उसकी बैक साइड पे पैंतीस सत्तर के प्लॉट हैं। ये रोड जो फोर्टी फीट वाइड है और ये रोड भी फोर्टी फीट वाइड है। इसके सामने बिल्कुल थर्टी फाइव बाई सेवेंटी के प्लॉट के सामने भी थर्टी फाइव बाई सेवेंटी के प्लॉट्स बनते हैं। टोटल नंबर ऑफ प्लॉट तकरीबन इसमें एक सौ चार बनते हैं। एक सौ चार प्लॉट्स हैं सिर्फ इस ब्लॉक में, तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी निश इन्वेंट्री यहाँ पे मौजूद है, जितनी कम इन्वेंट्री मौजूद है। अगर हम बात करें लास्ट फोर्टी फीट रोड पे, तो यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट सेवन फाइव मरला के प्लॉट्स हैं, यानी फोर्टी बाई एटी थ्री के प्लॉट हैं। और इसके साथ यहाँ पे आपको ये जो प्लॉट नज़र आ रहा है, प्लॉट नंबर एट्टी नाइन्टी एट नज़र आ रहा है, ये प्लॉट है दो कनाल चार मर, दो कनाल चार मरले और आठ स्क्वायर फीट का प्लॉट है। ये प्लॉट है हाई राइज अपार्टमेंट बिल्डिंग का प्लॉट है। बैक साइड यहाँ पे आठ आठ मरला के कमर्शियल्स हैं। Plot number one to plot number thirteen जो फेसिंग यहाँ पे मलोट रोड होंगे, ये प्लॉट जो हैं अभी सोसाइटी की तरफ से सेल नहीं किए गए। बाकी जो अंदर सी ब्लॉक में प्लॉट्स हैं ये सारे प्लॉट सोल्ड आउट हैं। इस तरह देखें सी ब्लॉक के अंदर तो आपको रेजिडेंशियल अपार्टमेंट मिलता है जो कि इक्कीस कनाल ग्यारह मरला और एक सौ तेरह स्क्वायर फीट का प्लॉट बनता है। रेजिडेंशियल अपार्टमेंट बिल्डिंग का प्लॉट है जो कि बहुत ही ज़्यादा निश लोकेशन का प्लॉट बनता है। इसकी बिल्कुल साथ लेफ्ट साइड पे वन कनाल के प्लॉट्स हैं। वन कनाल के ट्वेंटी थर्टी फोर प्लॉट्स बनते हैं टोटल, सॉरी थर्टी फोर नहीं प्लॉट्स बनते हैं, वन कनाल के टोटल फिफ्टीन प्लॉट्स हैं। और इसकी बैक साइड पे फिर दोबारा दस मरला के प्लॉट्स हैं। आपके टोटल एक सौ चार प्लॉट यहाँ पे हैं और उसमें आप पंद्रह प्लॉट यहाँ मिला लें, एक सौ उन्नीस प्लॉट बन के टोटल आपके एक सौ उन्नीस में से आपके पंद्रह प्लॉट कनाल के हैं। अगर आप बाकी प्लॉट नंबर फिफ्टीन से आगे आप सिक्सटीन से ऑनवर्ड काउंट करें चौंतीस तक, टोटल एक से लेकर चौंतीस प्लॉट यहाँ बनते हैं। चौंतीस में से पंद्रह माइनस कर लें, उन्नीस प्लॉट आपके यहाँ पे बनते हैं दस मरला के, और एक सौ चार प्लॉट आपके यहाँ बनते हैं। तो यहाँ आपके टोटल प्लॉट बन जाते हैं आपके एक सौ तेईस प्लॉट दस मरला के और पंद्रह प्लॉट आपके एक कनाल के। ये इस वक्त एग्जिस्टेंस सी ब्लॉक का मैप है और इसके सामने ये आपको मस्जिद अब्दुल रहमान की लोकेशन मिलती है जो ऑलरेडी साइट पे डेवलप्ड है और मुकम्मल कंप्लीट की जा चुकी है। ये सी ब्लॉक का मैप है। अगर यहाँ पे आप रीसेल में प्लॉट लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट है इन टर्म्स ऑफ कि आप यहाँ पे घर बना के रहना चाहें तो।
Again back to real time footage, दोबारा अपने स्क्रीन पे वही सी ब्लॉक का मैप देख सकते हैं। और अभी जो करंटली आप स्क्रीन पे मैप देख रहे हैं, प्लॉट्स देख रहे हैं, ये वन कनाल वाले प्लॉट्स हैं और बैक साइड पे जो मलोट रोड के साथ प्लॉट हैं, ये वाले प्लॉट जो हैं ये 10 मरला के प्लॉट हैं या 12 मरला के प्लॉट्स हैं। और ये साथ बिल्कुल आपको मस्जिद अब्दुलरहमान की लोकेशन नज़र आ रही होगी। अगर मैंने बात की, जैसे मैं स्टार्ट में बात की थी कि pvc इस्लामाबाद यानी park view city Islamabad सबसे ज़्यादा फेवरेट हाउसिंग सोसाइटी है इन टर्म्स ऑफ लिविंग, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि आपको pvc से बेहतर एलिवेटेड लोकेशन इस्लामाबाद में नहीं मिल सकती। और जैसे मैंने बात की थी कि ए, बी और सी ब्लॉक में कंपैरिजन करें तो ए ब्लॉक सबसे ग्राउंड लेवल पे है, फिर बी ब्लॉक थोड़ा एलिवेटेड है और सी ब्लॉक उससे एलिवेटेड है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें, पीछे जो आपको टेरेसेस अपार्टमेंट नज़र आ रहे हैं उनकी छत और इस ब्लॉक की स्ट्रीट लेवल तकरीबन सेम एरिया में बनती है। और बैक साइड पर जहाँ पर ग्रीनरी नज़र आ रही है, ये सारे जब वन कनाल के प्लॉट्स बनेंगे तो यहाँ से आप नीचे डाउनटाउन का जो व्यू होगा बहुत ही शानदार व्यू होगा और बहुत ही एस्थेटिक्स आपको मिलते हैं घर के कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से। जब आप बनाएंगे और यहाँ पर लिविंग रखेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छी आपको व्यू मिलता है three sixty, three sixty degree elevation में। अब बात करेंगे pvc इस्लामाबाद से नियर बाय अम्यूनिटीज़ की, तो pvc के अंदर भी तमाम अम्यूनिटीज़ मौजूद हैं, जिसमें आपको pvc के अंदर मस्जिद, बाकी डाउनटाउन मरकज़ और बाकी जितनी इस तरह की चीज़ें मिलती हैं। लेकिन अगर आपको यूनिवर्सिटीज़ में जाना है, यूनिवर्सिटीज़ के लिए स्टूडेंट्स, आपके बच्चों में बच्चे स्टूडेंट्स हैं, तो आपकी नियर बाय विसिनिटी में टेन मिनट्स की ड्राइव में कॉमसैट्स इस्लामाबाद, इसके साथ साथ यहाँ पे रिफा यूनिवर्सिटी और डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, अल नफीस मेडिकल कॉलेज, उसके बाद डिफरेंट ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं यहाँ पे, ऐसे एजुकेशनल एरियाज़ हैं जहाँ पे ईजिली कम्यूट कर सकते हैं। और इसके साथ गवर्नमेंट के जो हॉस्पिटल्स हैं वो भी नियर बाय टेन मिनट्स के डिस्टेंस में आते हैं। सरीना होटल इस्लामाबाद भी आपके टेन मिनट्स से कम्यूट पे आता है। तो तमाम अम्यूनिटीज़ आपको यहाँ पे परफेक्ट कंडीशन में मिल जाती हैं। और सबसे बड़ी बात, आपके साथ ही बिल्कुल बहुत state of the art Bahria enclave का प्रोजेक्ट है, जहाँ के तमाम अम्यूनिटीज़ आपकी टू मिनट्स की ड्राइव पे हैं। So viewers, this was it from today. अगर आपको park view city Islamabad में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।